गाइस अपने इवेंट्स और डॉम की कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखा, हम लोग अब उनकी कुछ प्रैक्टिस करने वाले हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और प्रैक्टिस क्वेश्चंस को देख लेते हैं चैप्टर एट के। Let's get started. So guys, आज मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। जैसे आपको बचपन में, बचपन क्या बचपन चल ही रहा है यार हम सबका भी, प्रोग्राम लिखना है जो कि अलग अलग अलर्ट्स दिखाएगा अलग अलग बटन पे क्लिक करने पर। तो देखो यार, इसको करने के कई तरीके हो सकते हैं। मैं अगर सिर्फ HTML अप्रोच अपनाना चाहूँ इसमें, क्योंकि सिर्फ अलर्ट है, ज़्यादा मैं इसमें सर्कस चाहूँगा नहीं, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली बटन्स बना लूँगा। मैं कहूँगा बटन और मैं कहूँगा on click is equal to और अलर्ट लिख दूंगा। क्या लिख दूंगा अलर्ट, कुछ भी लिख देता हूँ यार अलर्ट में, please give me one plate of chowmein, ठीक है। अगर आप लोग मुझे करना चाहते हैं गिफ्ट तो मुझे घर भिजवा दें चाउमीन अभी के अभी, ठीक है। और ये क्या हो रहा है यार, अच्छा यहाँ पर डबल डबल कोट आएगा। देखो डबल कोट के अंदर सिंगल कोट डाल सकते हो, सिंगल कोट के अंदर डबल कोट डाल सकते हो, वो सब चीज़ें की जा सकती हैं, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा चाओ, ठीक है। और इसके बाद wow, please give me one plate of vada pav, ये पाव हो जाएगा। और एक हो जाएगा wow, vada pav, please give me one plate of vada pav. तो सिंपल है। अगर मुझे कोई सिंपल चीज़ देखने को मिले जो कि सिंपल तरीके से सॉल्व की जा सकती है, तो मैं सिंपल अप्रोच ही उसके लिए अपनाऊंगा। मैं क्यों लगाऊं इवेंट लिसनर, मैं क्यों लिखूं कि भाई document dot get elements by tag name button zero dot add event listener click arrow function के अंदर alert please give me one plate. नहीं, ये सब हम नहीं करते, we don't do that here, ठीक है। सिंपल को सिंपल रखना है, कॉम्प्लिकेटेड होने की ज़रूरत, अगर हमें तलवार निकालने की ज़रूरत पड़ेगी तब निकालेंगे, वरना यार हाथ हमारा काफ़ी है, ठीक है। Create a website which is capable of storing bookmarks of your favourite websites using href. जितना बोला गया उतना करेंगे। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा एच वन। कभी-कभी क्या होता है ना, जितना बोला जाता है उतना अगर हम नहीं करते हैं तो उससे कुछ ज़्यादा ही आगे निकल जाते हैं, आगे निकलने के चक्कर में, और जो हमारा इनिशियल आस्क होता है वो हम कर नहीं पाते हैं। इसीलिए जितना कहा गया है सबसे पहले उतना करना चाहिए। कहीं भी, चाहे आप इंटरव्यू दे रहे हो, चाहे आप एग्जाम दे रहे हो, पहले उतना कर लो, उसके बाद एडिशनल कुछ ऐड करना चाहते हो तो वो कर लो। ये नहीं कि लिखा हुआ अटेम्प्ट एनी फाइव क्वेश्चंस, दस क्वेश्चन है आपने लिख दिया भाई चेक एनी फाइव क्वेश्चन, दस के दस आपने अटेम्प्ट कर दिए। ज़्यादा स्मार्ट भी नहीं बनना चाहिए, ठीक है।
बात तो सही है।
अब हैं बहुत सारे लोग कमेंट आएंगे कि मैं लिख, मैं तो करता था स्कूल में सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट। कोई बात नहीं भाई, करो करो। देखो इसको करने के कई तरीके हो सकते हैं यार। एक तो मैं एच रेफ लगा दूँ, ठीक है। मान लो मैं लिखूँ गूगल, तो मैं एक काम तो ये कर सकता हूँ कि मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से एच रेफ लगा दूंगा, यहाँ से क्लोजिंग टैग हटाओ, यहाँ से ओपनिंग टैग हटाओ और H ref is equal to, मान लो मैं लिखता हूँ H T T P S colon double slash Google dot com. और फिर इसके बाद क्या है यार, फिर इसके बाद तो रेप्लिकेट कर लो और एफ बी डॉट कॉम और यहाँ पर हो जाएगा ट्विटर डॉट कॉम। अच्छी अच्छी वेबसाइट्स का बुकमार्क करना दोस्तों, हाँ समझे, ये नहीं कि कुछ भी बुकमार्क करके फिर मेरा नाम बोल दिए कि भाई हैरी भाई ने कहा था बुकमार्क इसलिए कर दी मैंने। अब यहाँ पर देखो गूगल मैंने यहाँ पर करी तो गूगल खुली, फेसबुक करा तो फेसबुक खुली और ट्विटर से ट्विटर खुली। और अगर आप चाहें तो इस काम को और कई तरीक़ों से कर सकते हैं जिसके बारे में बात की जाएगी अभी, ठीक है। तो ये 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 काम किए जा सकते हैं। अब देखो, अब मान लो कि मुझे इस काम को इवेंट लिसनर से करना है। मान लो किसी ने कह दिया कि भाई मैं तुम्हें दे रहा हूँ एक चुल, और वो चुल ये है कि आप इवेंट लिसनर से करो इस काम को। वैसे मैं मैं नहीं चाहता इसको इवेंट लिसनर से करना, सिंपल प्रॉब्लम का सिंपल सॉल्यूशन अच्छा लगता है। बट मान लो कि मुझे ये इवेंट लिसनर की सहायता से करनी पड़ गई तो मैं कैसे करूँगा? तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं कहूँगा document dot get elements by tag name, और इसके बाद मैं बटन चूज़ करूँगा, टैग नेम बटन, बटन था क्या? नहीं बटन नहीं था शायद, हाँ हाँ था तो बटन ही, लेकिन आ, मैं इनमें यार आईडी दे दूंगा यार, मैं मैं सच्ची में ज़्यादा उसमें नहीं। यार फिर एक काम करूँगा, class is equal to bookmark, bookmark कर दूंगा, ठीक है। और या फिर एक काम करते हैं ना, क्लास इज इक्वल टू दे देते हैं इसको, आ, इसको दे देते हैं गूगल, इसको दे देते हैं एफ बी। तो यार मैं मैं क्लास क्यों दे रहा हूँ, मैं आईडी दे देता हूँ यार, जब मुझे करना ही ये काम है तो। तो हम कहेंगे document dot get element by ID, और उसके बाद हम लोग कहेंगे, रुक जाओ यार ये क्या चल रहा है यार, यार कोई नगर पालिका को बुलाओ यार, क्या चल रहा है। मान लो मैंने यहाँ पर लिख दिया गूगल, मैं लिखूंगा यहाँ पर अरे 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 डॉट नहीं डॉट ऐड इवेंट लिसनर। चलो भाई Replit एआई मोड, काम पे लग जाओ, बढ़िया, ठीक है। ये क्या हुआ, ऐड इवेंट लिसनर पूरा दिखाओ, ऐड इवेंट लिसनर, ठीक है। और इसके बाद ये यहाँ पर इस तरह से कुछ दिखा रहा है मुझे, हाँ ये बढ़िया लगा मुझे, देख रहे हो आप लोग, देख रहे हो ये मैंने यहाँ पर क्या गलती कर दी यार, ऐसा क्या हो गया जो ये इतना बुरा मान रहा है, इतना बुरा क्यों मान रहा है ये। ये यहाँ पर बंद हुआ, ये यहाँ पर बंद हुआ, Get element by I D okay तो ये कोई टाइप स्क्रिप्ट का एरर ये देता है, पता नहीं क्यों, बट कोई बात नहीं यार, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि क्या ये काम कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है। तो अगर मैंने यहाँ पर गूगल पर क्लिक किया तो एक नई टैब में इसने गूगल खोल दिया और JavaScript क्वेरी के साथ खोल दिया। वाओ, दिस इज़ ग्रेट यार। तो यहाँ पर search query is equal to JavaScript, तो नहीं यार मुझे क्वेरी के साथ नहीं खोलना, मुझे सिंपली गूगल डॉट कॉम को खोलना है, इतना भी नहीं। और मैं विंडोज़ डॉट ओपन ना करके मैं यहाँ पर लिखूँगा विंडो डॉट लोकेशन। और एक काम जो कि मैंने आप लोग को बोला था कि आप लोग हमेशा लेट का इस्तेमाल करें, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पर क्या कर सकते हो, लिख सकते हो window dot location is equal to Google dot com, ठीक है। तो विंडो डॉट लोकेशन और ये लिख सकते हो आप लोग। तो यहाँ पर मैं इसको हटाता हूँ इस तरह से और इसको सेव करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली फॉर्मेट हो जाना चाहिए था, बट हुआ नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं। ये टाइप स्क्रिप्ट का कोई इशू आ रहा है इसमें, विच इज़ फाइन यार। इसको रिलोड मैं करूँगा और इसके बाद गूगल पे जाऊँगा तो गूगल खुल गया। सिमिलरली फेसबुक वगैरह के लिए भी किया जा सकता है, लेकिन क्या मैं इसको हटा दूँ अभी, A H R F is equal to को, इसकी ज़रूरत थोड़ी ना पड़नी चाहिए अब। अब मैं इसको रिलोड करूँ और गूगल डॉट कॉम खोलूँ तब भी खुल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग बाकी बटन्स के लिए भी कर सकते हो, एफ बी के लिए, ट्विटर के लिए। मैं नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, मैं इसको ऐसे ही छोड़ रहा हूँ आप लोगों के लिए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Write a JavaScript program to keep fetching contents of a website every five seconds, ठीक है। तो एक काम करते हैं, थोड़ा रोचक बनाते हैं इस चीज़ को। Free weather API, free weather API, एक सिंपल सी एपीआई क्या मुझे मिलेगी नेट पर? फ्री वेदर एपीआई, मैं बहुत ही सिंपल सी एपीआई का यूज़ करना चाहता हूँ, टुमारो डॉट आई ओ। अच्छा, मैं साइन अप वगैरह क्योंकि नहीं करना चाहता हूँ इसलिए मैं जेसन प्लेस होल्डर का यूज़ करूँगा, जेसन प्लेस होल्डर। और यहाँ पर हमारे पास एक एपीआई है टू do slash one, और हम क्या करेंगे, इसके कंटेंट को फेच करते रहेंगे। और अपनी JavaScript के अंदर हम लोग सिंपली क्या करेंगे, हम लोग कहेंगे सेट इंटरवल, और सेट इंटरवल के बाद हम एक फंक्शन देंगे इसको, और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि इसके कंटेंट को फेच करेंगे। अब कंटेंट को फेच करना मैंने अभी तक नहीं बताया आप लोगों को, तो थोड़ा सा ये एक अनफेयर सा क्वेश्चन है, I know that, but again I want you to take a step forward and do it yourself, ठीक है। अब यार ये क्वेश्चन बहुत सारे लोगों को अनफेयर लगेगा, बट मैं यहाँ पर आप लोगों को जस्ट सेट इंटरवल सिखाना चाहता हूँ। हम लोग एसिंक अवेट हो गया और किस तरह से एक यूआरएल से डेटा लिया जाता है, ये सब आने वाले वीडियोस में देखेंगे। अभी आप इग्नोर कर सकते हो एसिंक अवेट को कि ये क्या किया गया है, बट मैं बस आप लोग को दिखाना चाहता था पावर्स ऑफ सेट इंटरवल। सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है सेट इंटरवल को बार बार डेटा फैच करने के लिए। आप लोग यहाँ देख सकते हो डेटा फैच होता जा रहा है, अगर ये डेटा अपडेट भी होता तब भी आप फैच करके यहाँ पर डॉम में इसको अपडेट कर सकते थे, ठीक है। I hope कि आप लोग को समझ में आया ये। Do not get confuse, मेरा यहाँ पर उद्देश्य ये नहीं है कि कोई ऐसी चीज़ करा दूँ जो कि मैंने पहले बताई नहीं। हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं फेच एपीआई को, एसिंक को, अवेट को, और बस आप लोगों को थोड़ा सा मज़ा दिलाने के लिए मैंने क्वेश्चन डाला। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पर हम सारे के सारे जो इतने सारे टैब्स खुल गए उनको बंद करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि create a glowing bulb effect using classless toggle method in JavaScript. तो ये करने के लिए मैं सिंपली क्या करूँगा, ये सारा का सारा जो मैंने लिखा हुआ है कोड इसको मैं कमेंट आउट करूँगा। इवन अपने HTML कोड को भी मैं कमेंट आउट करना चाहूँगा। और मैं यहाँ पर अब इसके बाद एक, एक डिव बनाऊँगा और इस डिव के अंदर मैं यहाँ पर सिंपली लिखूँगा class is equal to bulb और कुछ CSS लिखूँगा मैं, ठीक है। CSS में क्या लिखूँगा मैं, मैं कहूँगा यार देखो ऐसा है ना, जो बल्ब है उसकी हाइट तो कर दो 34 पिक्सल्स और आप उसकी विड्थ भी कर दो 34 पिक्सल और उसका जो बैकग्राउंड है वो कर दो येलो। देखें क्या रहा, देखें क्या रहा भाई, देखें भाई क्या रहा, क्या रहा भाई, कहाँ गया डिव? हाइट विड्थ देने के बाद भी गायब हो गया। आ, थोड़ी बढ़ाते हैं यार हाइट विड्थ यार, 34 तो कुछ भी नहीं है, 341 पिक्सल्स पिक्सल्स। अब देखते हैं क्या रहता है हिसाब। हम्म, नहीं आए अभी तक। अरे क्या चल रहा है यार, मैंने यहाँ पर class is equal to bulb से एक डिव बनाया था, हे how are you, ये लिखता हूँ इसके अंदर और देखता हूँ क्या चल रहा है भाई। ये मेरी बेइज्जती क्यों काटी जा रही है यहाँ पर। B U L B bulb, height लिखा, विड्थ लिखा, बैकग्राउंड लिखा, Replit. ये कैसा मजाक है, आया क्यों नहीं है? तो मैंने यहाँ पर लिखा ये, और बैकग्राउंड येलो इसका क्यों नहीं हुआ भाई, इनवैलिड प्रॉपर्टी वैल्यू, ये कैसा मजाक है। तो यार गलती मैंने नहीं कर दी, मुझे इसको ऐसे लिखना होता है ना कि डबल कोट्स में। हाँ अब हो गया ठीक, तो मुझे हेलो how are you लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, डॉट बल्ब, और मैं यहाँ पर लिखूँगा बल्ब स्टॉप, ठीक है, बल्ब स्टॉप। या फिर एक काम करता हूँ, मैं बल्ब कंटेनर एक, एक देता हूँ, एक तो क्लास बल्ब कंटेनर देता हूँ जो कि मुझे Replit किया है मोड ने बना के दी, thank you Replit. और यहाँ पर 341 पिक्सल क्या लिखा हुआ है ये, सेमी कॉलन एक्सपेक्टेड, सेव करता हूँ इसको। ये क्या चल रहा है भाई, सब कुछ तो ठीक है।
और बल्ब कंटेनर में से मैं ये हटा देता हूँ, तो मैं इसको बल्ब कंटेनर तो दूंगा ही, लेकिन बल्ब भी दूंगा, और बल्ब क्लास को मैं टॉगल करूँगा। तो बल्ब कंटेनर और बल्ब, और मैं क्या करूँगा कि अपनी स्क्रिप्ट डॉट जे एस में एक सेट इंटरवल डालूंगा, और उस सेट इंटरवल में मैं क्या करूँगा कि बोलूँगा भाई देखो ऐसा करो कि जो ये हमारा एलिमेंट है ना, डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर और क्वेरी सेलेक्टर, और उसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे डॉट बल्ब। हम करना क्या चाहते हैं, dot class list dot toggle करना चाहते हैं। हम कहना चाहते हैं dot class list dot toggle bulb, लेकिन इससे एक प्रॉब्लम है, हमें एक काम करना होगा, इसको आईडी भी बल्ब देनी होगी, तभी हम इस एलिमेंट को पकड़ पाएंगे, वरना अगर हम इससे हटा ही देंगे क्लास को तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, आईडी भी बल्ब दे दिया हमने। अब देखते हैं क्या रहता है, क्या ये बत्ती की तरह चमकता बुझता है या नहीं। हाँ, लेकिन इसमें हमने तीन सेकंड दे रखा है, हम इसको ना तीन सेकंड ना देके थोड़ा कम करेंगे टाइम, ताकि ये डिस्को की लाइट की तरह बन जाए। अब देखते हैं कैसा रहता है। हाँ, अब ग्लोइंग बल्ब इफेक्ट हमें बनाना था, लेकिन हम कुछ और ही बना बैठे। तो देखते हैं यहाँ पर क्या गलती करी है हमने। हाइट में हमने ये दिया, विड्थ में हमने 341 दिया, तो ये क्या हुआ, लगी क्यों नहीं हाइट और विड्थ इसको ये भी देख लेते हैं एक बार। Bulb container, bulb dash container, actually bulb dash container. ये एक काम करते हैं, इसको चेंज कर देते हैं, क्या दिक्कत है। अब रिलोड करेंगे अगर तो ये देखो इस तरह से हे हाउ आर यू हटाता हूँ मैं, क्योंकि ये बल्ब कहीं से कहीं तक नहीं लग रहा है। और अभी हम इसको रिलोड करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये ग्लोइंग बल्ब इफेक्ट हमने बना दिया। ठीक है, अब आप अगर एक अच्छी सी इमेज लेकर आओ, पीएनजी लेकर आओ, और पीएनजी भी ऐसी लेकर आओ जो कि अंदर से खाली हो, बाहर से बल्ब हो, काफ़ी चीज़ें की जा सकती हैं, कहने का मेरा ये मतलब है। ठीक है, और ये करने के साथ साथ हम आरजीबी इफेक्ट को भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं इसमें, वो भी आपको पता है कि हम कैसे कर सकते हैं। रेड ग्रीन ब्लू ये सब चीज़ें आप कर सकते हो, R G B R G B R G B चलती रहेगी इसमें। तो स्काई इज़ द लिमिट यार, ठीक है, sky is the limit. So I hope कि आप लोग समझ गए किस तरह से ये सारे कॉन्सेप्ट्स जो हमने सीखे वो काम करते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.